Hey good morning everyone. तो आज हम डिस्कस करने वाले हैं how to convert unlike fractions into like fractions, ठीक है ना। अनलाइक फ्रैक्शंस को लाइक फ्रैक्शन में कन्वर्ट करना बहुत ज़रूरी है होता है, बिकॉज अगर हमें फ्रैक्शंस को ऐड करना है, फ्रैक्शंस को माइनस करना है, सब्ट्रैक्ट करना है या फ्रैक्शंस को कंपेयर करना है, तो उनको लाइक फ्रैक्शन में कन्वर्ट करना बहुत ज़रूरी होता है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट प्रोसेस है और ये आपको पता होना बहुत ज़रूरी है, बिकॉज अगर आप अनलाइक फ्रैक्शंस को लाइक फ्रैक्शन में कन्वर्ट करना आपको नहीं आएगा तो ना ही आप कंपैरिजन कर पाएंगे, ना ही आप एडिशन और सब्ट्रैक्शन कर पाएंगे, ठीक है। तो चलिए फटाफट से देख लेते हैं, बहुत ही सिंपल प्रोसेस है। video अच्छी लगे तो video को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर करें, ठीक है। फर्स्ट देख लीजिए यहाँ पे क्या है, one by six and one by three, दोनों क्या है, डिफरेंट डिनोमिनेटर है, डिफरेंट डिनोमिनेटर है, इसका मतलब क्या है, ये अनलाइक फ्रैक्शन है। दूसरा क्या है, four by five and one by two, ठीक है, और दोनों क्या है, डिफरेंट डिनोमिनेटर के साथ में, मतलब ये क्या है, अनलाइक फ्रैक्शन है, ठीक है ना। ये यहाँ कुछ भी नहीं है, क्रॉस है। तो अब देख लीजिए इनके तीन स्टेप में इनको फॉलो करना पड़ेगा। फर्स्ट स्टेप है, सबसे पहले हमें क्या लेना है, डिनोमिनेटर्स का एलसीएम ले लेना है, एलसीएम ऑफ डिनोमिनेटर। तो इनका जब हम एलसीएम ले लेंगे फर्स्ट स्टेप में, तो देख लीजिए एलसीएम दोनों का क्या आएगा, सिक्स आएगा, ठीक है ना। अ, ये फर्स्ट नंबर हम कर रहे हैं, तो one by six and one by three, इनका क्या करना है, एलसीएम ले लेना है। एलसीएम दोनों का क्या आएगा, सिक्स आएगा। ध्यान रखना है, अगर दोनों में से कोई एक नंबर किसी को डिवाइड कर रहा है तो जो बड़ा नंबर होता है वो हमेशा क्या होता है, एलसीएम होता है, ठीक है। अदरवाइज आप यहाँ निकाल के देख लीजिए सिक्स एंड थ्री, ठीक है। फर्स्ट टाइम टू से गया, टू थ्री जा सिक्स एंड थ्री, और ये हो गया वन वन, ठीक है, टू थ्री जा सिक्स, ये हो गया आपका एलसीएम, ठीक है ना। तो एलसीएम हमने फर्स्ट स्टेप हमारा क्या था, एलसीएम निकालना। तो एलसीएम हमारा क्या आ गया, सिक्स आ गया। सेकेंड स्टेप में क्या करना है हमको, divide LCM with the denominator. अभी क्या करना है, डिनोमिनेटर एलसीएम को किससे डिवाइड कर देना है, डिनोमिनेटर से। तो फर्स्ट हमारा फ्रैक्शंस के लिए क्या हो गया, जब हम फर्स्ट फ्रैक्शन को लाइक में कन्वर्ट करेंगे तो क्या होगा, सिक्स वन जा सिक्स, वन टाइम में गया है, तो हम डिनोमिनेटर और न्यूमरेटर दोनों में क्या मल्टीप्लाई करेंगे, quotient, multiply the quotient into both. तो जो कोशेंट आया है ना, उसको हम क्या करेंगे, डिनोमिनेटर न्यूमरेटर में मल्टीप्लाई कर देंगे, ठीक है। तो ये हो गया हमारा वन बाय सिक्स। दूसरा क्या है हमारा वन बाई थ्री, ठीक है। अब थ्री को क्या कर दीजिए, सिक्स को क्या कर दीजिए, थ्री से मल्टीप्लाई कर दीजिए, क्या आएगा, थ्री टू जा सिक्स, तो टू टाइम में गया, क्वोशेंट हमारा टू आया, तो हमने क्या किया, वन बाय थ्री में हमने क्वोशेंट को मल्टीप्लाई कर दिया, क्वोशेंट हमारा क्या था, टू था। कर लीजिए यहाँ पे टू बाय सिक्स, ठीक। अब यहाँ पे क्या आ गया, दोनों का डिनोमिनेटर सेम हो गया। अब चाहे आप इनको प्लस कर दीजिए, चाहे आप इनको माइनस कर दीजिए, चाहे आप इनको कंपेयर कर दीजिए, ठीक है। अब यहाँ से आप कुछ भी कर सकते।